हाई हेलो एवरीवन होवारी ओल नमस्कार दोस्तो सस्त्रीय काल गुद मॉर्निंग जो भी है सुभी को मैं हूँ प्रवीन मिश्रा सौगत करता हूँ आपके अपने फेवरेट चैनल एडू मंत्रा में तो आज का सेशन जो हमारा है क्लास 9 यह जो वीडियो हम बना रहे है तो क्लाइमेट के ऊपर बना रहे है क्लाइमेट के ऊपर बना रहे है क्लाइमेट बहुत डिफिकल्ट जाता है चाप्टर 9 स्टांडर में ऐसा कुछ नहीं है क्लाइमेट में पढ़ना क्या है स्टार्टिंग का तीन से चार पेज टेक्सबुक के बढ़ियां से बाकी तो हमें स नाइन्थ जोग्राफी का फूर्थ चाप्टर रेडक्शन स्लिब जो स्लिब्स रेडियूस हुआ है उसके उपर करते हैं अपने आसपास बहुत सारी चीजें हैं हम देखते हैं कभी चाओ कभी धूप कभी बारिश कभी हवा ठीक है तो यह चेंजेस होते रहते हैं का चार मह इस आपना यहां पर सिजन जा downward नाफ़ बारेश होती है फिर थन्डी आज आती है फिर गर्म होती है वह तर dopo पर फोश्व में करते हैं कसका करते हैं यह जानते हैं कि पहले once हम ग्लाईमेड होता क्या है हम तो बहुत सरे word use करते हैं बहुत हमेश्चा बड़ एक्चिल में है क्या यह चीज किस कभी change होता है कितने time में change होता है किस तरह तो आपको बता है कभी दूप कभी चाओ कभी बारिश कभी हवा रिख है यह जो changes को यह जो सारी चीजे हैं, तो किस तरीके से, कब होती हैं, कहां से ये वर्ड आया है, ये सारी चीजे हमारे दिमाग में आती है, तो climate का हमारे अब एक atmospheric pressure, हमारे यहां नहीं, सब जगे atmospheric pressure है, ये जितने भी conditions है, changes, some total changes हम उसे कहते हैं, देखिए अब वो climate refers होदा, some total of weather conditions, जितने भी weather conditions, और उसके variation मतलब क्या होता है, दोस्तों, variation मतलब क्या होता है, changes होता है, तो जो भी changes आता है, over an area, हम कहां पे रहते हैं, भारत देश में रहते हैं, हमारा beautiful country है, तो ये पूरे भारत देश में, अगर इरिया कितना है, कितने एरिया में, 3.28 million square kilometer एरिया में हम रहते हैं, ठीक ह तो ये इतने एरिया में, जो भी weather conditions है, इन weather conditions में, जो भी changes आते हैं, उसी चीज को हम क्या कहते हैं, climate कहते हैं, बड़ा simple सा मतलब है, क्या मतलब है, climate refers to some total of weather condition and variation over an large area for a specific period of time एक time period of specific भी कैसा, ऐसा रहें कि एक माईना, छे माईना, वो specific time long period रहता है, जहां तक हम जानते हैं, जहां तक हमें पता है, it is more than how much 30 years होता है, एक 30 साल में climate, रोजचेंज नहीं होता है, जो रोजचेंज तो उसे हम climate नहीं कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, वो next topic है, बड़ जो रोजचेंज, that is not a climate, climate में जो changes आता है, वो काफी time के बाद आता है, So what is climate, बड़ा simple सा मतलब है, some total of weather conditions and variation over an large area for a long period of time as refers to what climate, वो time period क्या है, दोस्तों, time period 30 years, 30 years में जो भी changes आते हैं, उसे over an area में, हमारे weather conditions में, उसे हम क्या कहते हैं, climate कहते हैं, climate के नाम से हम जानते हैं, देखो आपको भी किस उसी प्रकार के images में चीज़े आपको दिखाएं, कभी दूप, कभी चाओ, कभी यह सारी चीज़े चलती रहती है, then इसके बाद, यह हो गया, climate का मतलब हो गया, अब climate के बाद, जो मतलब आता है, weather, वहाँ पे क्या लिखा था मिलिंग में, दोस्तों, some total of weather condition and variation, so question हमारे दिमाग में आता है, कि भाई, what is weather, weather का मतलब क्या है, यह weather क्या होता है, चलो हम समझ गए कि जो भी changes weather में आता है, वह climate है, but weather क्या है, तो weather का मतलब क्या होता है, यह जो धूप, चाओ, बादल, सब चीज़ों की मैं बात कर रहा था, कि क्या होता है, कि atmospheric pressure म So weather refers to a state of atmosphere, over an area for a point of time, यहाँ पे time period कम रहता है, जो हर अपते में, कभी देखो, एक अपते बात बारिश होती है, फिर आचानक दूप आ जाता है, फिर तो यह जो changes आ रहा है, यह weather change हो रहा है, climate change नहीं हो रहा है, so weather change होता है, वो small area के लिए खास कर रहता है, over an area के रहा, small time क लिए change होता है, and फिर फटक्स उसमें changes आते है, उससे हम क्या कहते है, weather कहते है, so weather refers to a state of atmosphere, क्या बोला, state of atmosphere, over an area, any point of time, अच्छा सा, एक्दम छोटा सा मीनिंग है, बढ़िया सा मीनिंग है, weather refers to, क्या बोला, weather refers to the state of atmosphere, over an area, at a point of time, state of atmosphere, यह जो atmospheric changes होता है, यह दूब, बारिश, यह जो हवा, यह जो state of atmospheric changes है, over an area, and specific, एक point of time के लिए, उसे हम क्या कहते है, दोस्तों, उसे हम कहते है, weather, so climate का मतलब, climate के बाद, weather का मतलब, अब यह question, यह दूसरी बाद, हमारे दिमाग में आते, कि हम पैचानते कैसे है, जानत we can know about the changes in weather conditions, हमें कम मालूम पढ़ता है कि weather change हो रहा है, हमें कम मालूम पढ़ता है कि आज बारिश होने वाली, किस, बहुत सरी, कुछ उन्हें कैसे मालूम पढ़ता है, for that, we are having what elements है, उन elements से हमें पता चलता है कि आज changes होने वाला है, आज weather अलग है, आज का situation अलग है, that is what called as weather, so elements, वो कौनसे elements है, कौनसे elements से पता चलता है, so दोस्तों, for weather and for climate, we are having five elements, पाच elements है, जहां से हमें पता चलता है कि there is a change in weather condition, उन पाच element में first temperature, बढ़ता है, अभी देखो, मेका महिनदा था थोड़ा दिन पहले, अभी अक्टूबर ही चलता है, अभी भी temperature अपने यहां पे जादा है, so temperature कभी बढ़ता है, temperature कभी कम होता है, so यह मालूम बढ़ता है, गर्मी है कि थंड़ी है कि क्या होने वाला है, हम बोलते हैं बारिश होता है, फटाक से एकदम temperature बढ़ जाता है, उसे हम humidity बोलते हैं, देखो यह भी यहां पे लिका रह which falls down, that is even known as what rainfall हम कह सकते हैं, या फर कुछ जगों में हमारे यहां पे rainfall नहीं होता है, क्या होता है, snowfall होता है, तो यह पाँच एलिमेंट हैं, इन पाँच एलिमेंट से हम कह सकते हैं कि भाई, आज का weather अलग है, आज weather condition में changes आई है, या यह हपते तक का weather condition में अनुमान जो हमें अलग अलग आते हैं, तो हम इन elements के through कहते हैं, that is what temperature, atmospheric pressure, wind, humidity and precipitation, these are the five elements of both, actually, यहाँ पे weather लिक है, but these are the elements of climate as well, टेक है, एक बट जब हम पादा, weather change है, तो automatic climate तो फ्रक चंच, मतब ख्लाइमेंट में changes आने ही वाला है, so there are five elements of weather and climate, उन उन पाच एलेमेंट कौन से कौन से temperature है, atmospheric pressure है, humidity है, precipitation है, and at the same time के wind है, यह पाच elements of weather and climate के, जिससे हमें changes के बारे में पता चलता है, कि आज का क्या condition है, आज का क्या weather है, अब इसके बाद, हम यह देखते हैं, जो हमारा question है, बढ़ियां सा, the world is divided into several climate regions, सही बात है, वर्ल्ड में अलगले climate regions है, अब क्या आपको पता है, कि इस में इंडिया कौन से region, कौन से climate में आता है, इंडिया का क्या climate का नाम क्या है, और क्यू है, देखो, बहुत बार आप लोगों ने सुना हिस्ट्रियों करें, कि पहले बहुत सारे traders हमारे यहां आये, उन्होंने trade किया, काफी time पहले, ancient time की बात करते है, वहां पे settle हुए, फिर वाद में मुगल्स आये, रूल किये, फिर ब्रिटिश आये, रहे कि नहीं, तो कुछ, उसे से तोड़ा सा related inventions है, जो भी है, वहीं से हमें मालूम पड़ा कि हमारा climate, कौन सा climate है, सबको बद है, हम बोलते है, monsoon type climate है, बट ये monsoon word कहां से आया है, ये monsoon word का मतलब क्या है, ये नाम किसने दिया है, ये चीज भी जानना जरूरी है, हम जब भी आप लोग सर्च करोगे या देखोगे या पड़ोगे, तो it will be always show that, कि या India has monsoon type climate, बट वाइ इंडिया has monsoon type climate, किसने हमें बता है कि इंडिया में monsoon type climate है, ये जानना भी ज़रूरी है, तो जो word monsoon है, ये Arabic word से डराइब वो है, उस Arabic word का नाम किया है, मौसीम, और जिसका मतलब है actual में, क्या, season इसका मतलब है, तो monsoon का actual मतलब क्या होता है, seasonal reversal wind, seasonal reversal wind, ये monsoon का मतलब होता है, अब क्या हुआ था, कैसे हुआ यहाँ पे अरबिक टिडर्स जो आदे वर ट्रावलिंग टूवर्ड्स इंडिया, तो उन्होंने देखा कि जो wind system, जो reversal wind कभी ये तरफ हावा चल रही है, कभी वो तरफ हावा चल रही है, कभी उनको हावा सपोर्ट कर रही है, इंडिया की तरफ आने में कभी रोक रही है, और जब उन्होंने ये अब्जर्व किया, चेंजेज इन दे वेंड की वेंड में बहुत सारे चेंजेज आ रहे हैं, तो उस observation के बेस में उन्होंने नाम दिया, कि भाई, यह जो क्लाइमेट है, इस से हम यहां का जो क्लाइमेट है, जो प्लेस से हम कह सकते हैं कि कौन सा क्लाइमेट है, मॉन्सून टाइप क्लाइमेट है, इंडिया है मॉन्सून टाइमेट, the word monsoon derived from Arabic word from Arabic word which means changes in reverse which means seasonal reversal wind the way changes in wind over the time period there is a changes in the wind कभी यहां कभी वहां कभी उन्हें support करें कभी वहां रोक रही है जो मैं आप लोग को बता रहा था so यह हो गया किस के बारे में यह हो गया कि भाई इंडिया का climate कौन सा है इंडिया क्लाइमेट का नाम क्या है अब इसके बाद जो next आता है आगे की जो चीज़ है अगर थोड़ा और भी आगे हम देखता है यह monsoon के बारे में तो the climate of India is described as आपको बता है कुन सा climate monsoon type climate in Asia this type of climate found mainly in the south and south east south and south east में यह climate मिलता है अब आगे जो चीज़े लिखी है despite having monsoon type climate पुरे देश में हम जब बात करेंगे हम कहेंगे नहीं भाई यह monsoon type climate है but monsoon type climate होने के बावजूद हम देखते हैं बहुत सारे changes बहुत सारे variation in our country में हमारे देश में अलग-अलग changes देखते हैं किस पे changes देखते हैं हम regional उन changes को हम कहते है regional variations देखते हैं उन climatic condition में कहीं पे temperature में variation है कहीं पे precipitation है खासकर इन दोनों चीजों में ही रहता है कहीं का temperature थंडी में कम है तो कहीं पे जादा रहता है गर्मी में कहीं कम है तो कहीं पे जादा रहता है कहीं पे बारिश यादा हो रहा है तो कहीं पे कम हो रहा है तो कहीं पे बिल्कुल नहीं हो रहा है so we are having what kind of climate monsoon type climate but despite having this monsoon type climate we can see lots of variation in our country बहुत सारे variations को हम देखते हैं और हम देख सकते हैं उन वह ज़ादतर variation या तो temperature में रहते हैं या temperature के अलावा दूसरा किसमें रहते हैं precipitation में रहते हैं आपको temperature का मतलब भी बताया और precipitation का मतलब भी बताया चलो देखते हैं क्या changes होता है कैसे होते हैं क्यों होते हैं how question how they vary vary मतलब differ from place to place and season to season एक season होने के वाउजूद भी temperature में क्यों changes है एक प्लेस होने के वाउजूद भी temperature में क्यों changes है why they vary from place to place and region to region which is called as what regional variation जैसे हम कहते हैं so how temperature differ in India from one state to another state रहा है कि नहीं आदेखो पहली अभी जैसा आज अक्टोबर का मन्थ चल रहा है चल रहा है न अक्टोबर का मन्थ अब यह एस अक्टोबर के मत में देखेंगे तो हम कहा देखते हैं कि डे में नॉमली temperature ज्यादा रहता है गर्मी बहुत होती है नाइट में थोड़ा कम हो जाता है इवन नॉमल स्टेट्स की बात करों महारास्टा की बात कर रहा हूं ठीक है यूपी की बात कर रहा हूं फिर वहां पर यूपी है बिहार है मद्द प्रदेश है इन रिजिन्स के और यह टाइम पर देखो तो आल्मोस्ट रेंफॉल बारिश सब जगे बंद होगे बड़ त आई अभी सब आते तो इंडिया में सारे प्लीस कहने के लिए पुरे इंडिया में कुन से क्लाइमेट रहेगा पूरे इंडिया में अब चेंजिस क्या होता है कि in certain places there is a wide difference between day and night time में difference आथा हमने first chapter भी पढ़ा था in the third desert the temperature in day 50 degree Celsius drop down near to 15 degree Celsius in same night देन में पच्चा असरात में पंदरा on other hand there is a hardly any difference in day and night temperatures अन्दमान निकोबार आईलाईंड केरला क्यों है भाई answer तो पता है अपने को क्यों है nearby coast है समंदर के पास है island places but वही third desert काफी दूर है difference देखने को मिलता है rainfall में difference देखने को मिलता है कहीं पे बहुत जादा बारिश होता है हम यही chapter में discuss करेंगे next video में और कहीं पे बारिश होता ही नहीं वही था desert का ही नाम ले लो lots of differences are there बहुत सारे differences और बहुत सारे difference आते है क्या difference आते हैं कैसे difference आते हैं कैसा differ करता है तो मेरा question है how precipitation differ in India from one region to another region despite having monsoon type climate temperature का बता है अब ये precipitation के चलिए ये भी देख लेते हैं कैसा differ करता है अब आप लोगों को पहले से अब लोग को जहां देके तो आडिया रहेगा कि पूरे इंडिया में बारिश का टाइम क्या है बारिश का सीजन क्या है इसे रेनी सीजन के नाम से हम जानते हैं अब उसके वावजूद अभी तुरेनी सीजन खतम हो गया है फिर भी कुछ एरिया में हमारे देश में आज भी बारिश हो रहा है कहीं कहीं पे तो डिसंबर तक बारिश होता होता रहता है कहीं पे बिलकुल बारिश नहीं होता सुवधिशन नहीं होता है कहीं पे प्राइन प्रेसिपिटेशन प्राइश इस वाहाँ पे बारिश कहा है इंट रहें टरौ प्रेसिपिटेशन होता है 400 cm है, तो कहीं पे 10 cm ही है, है ना बड़ा डिफरेंस? Most of the country के अधर receive the rainfall from June to September में, just rainy season की बात कर रहा था, but still उसके अलावा, आपको बदा है कि Tamil Nadu Coast में और का लाज जो पॉर्शन है, वो October, November में भी वहां पे बारिश होता है, and same goes to our islands, that is Andaman, Nukovar and Lakshu देख, वहां पे तो बारिश December तक होता है, December के इंड में वहां से मौनसून जाता है, so this is how precipitation also differ from one place, temperature differ despite having monsoon type climate, precipitation differ despite having monsoon type climate, एक कोश्चन आता है एक्जाम में, धान में रखिये, तो this is a wide range, wide difference, what we can say that, in a wide difference, wide range, what we can say that in case amount of rainfall, कहीं पे तो बारिश, 400 cm से जादा हो रहा है, और कहीं पे कितना हो रहा है, 10 cm से कम हो रहा है, कहीं पे बारिश हो रहा है, अच्छा कासा, कहीं पे snowfall हो रहा है, कहीं पे क्या होता है कि, कहीं सरस्प्टेंबर तक बारिश हो रहा है, तो कहीं पे अक्टोबा, 9 अवमर, डेसमबर तक बारिश हो रहा है, बहुत सारी, बहुत सारा variations है, बहुत सरे differences है, असजीज को हमें ध्यान में रखना है, अब इसी से related गी जो चीज अमें ध्यान में रखना है, प्रेसिपिटेशन, रेनफॉल जो भी चीज़े हैं अब इसके बाद अगर हम देखते हैं नेक्स पार्ट में तो अभी ये थोड़ा हमारे टेक्स्बुक के एक्स्ट्रा कोश्चन्स में जो इंपोर्टेंट है जो एक्जाम में पूछे जाते हैं इस तरीके से थिक वॉल से क्यों बनाया जाता है क्योंकि यहां बारिश काम होता है हमें पता है टेमप्लिचर जादा रहता है तो जो मिट्टी से यह जो घर बनाए गए हैं और इस तरीके से रूफ रखा गया है तो क्या होता है कि उतना जादा गर्मी नहीं होता है आ दूसरा रीजन वजरे रजस्तान वेरी हॉट रसीवेरी लेस अमांट अव रैंफॉल चो आपको बता रहता है हाउस अब थिक वाल्स और फ्लाट रूफ क्यों? वही बता है कि तो वह थंडी थंडाख देता है एकदम थंडी नहीं बोल सकता है बट गर्मी जो बहुत जादा गर्मी है उससे रिलाक्सेशन आता है इसके लिए हमारे देश में राजस्तान में जो था डेजर्ट करीजना बाकी जो राजस्तान करीजना वहाँ पे घर इस तरह की तरses फ्लाट रूफ और थिक वाल से बनाए जाते है temperature होने कि, temperature वहाँ पे जधा होने की वज़े से बारिश वहाँ पे कम होने की वज़े से यस तरह का वहाँ पे maximum construction किया जाता है आजकल तो नहीं, आजकल तो देखोगे तो सब पक्के घरी मिलते हैं, सब को सेमेंटर्स बने हुआ, कॉंक्रीट से बने हुए, बट फिर भी अगर तुम प्याओर विलेजेस में अगर आप लोग देखोगे, विजट करोगे तो वहाँ पे इस तरीके से घर बने हुए मिलें हीट को थोड़ा कंट्रोल करते हैं, घर पे जाने नहीं देते हैं, प्रोटेक करते हैं लोगों को, इसके लिए वहाँ पे हाउजेस इस तरीके से बनाए गए हैं, यह एक बड़ा सा इंपरन कोश्चन है, इसके बाद जो नेक्स्ट चीज, नेक्स कोश्चन जो नेक्स आता है, that is what, why is it, the houses in Tarai region in Goa, Goa का नाम है, सबको अचने आता है, and Mangalore have sloping roof, वहाँ पे, अभी यहाँ पे चलो, थीक वाल है, हमको समझ में आगे है, चलो, भई, heat जादा है, अब यहाँ पे sloping roof का, क्यो बना था, sloping roof क्या होता है, इस तरीके से, और देखके समझ में आता है, प अब पानी जमानी होएगा, चलो, ठीक है, इसके अलावा, जो पानी जमानी होएगा, the house in Tarai region, Goa, Mangalore have been sloping roof, because, पानी जमानी होएगा, मैंने बोला, इसका मतलब, वहाँ पे बारिश होता रहेगा, ना, इसका दो पानी जमानी होएगा, पानी में पहले बाता है, पानी season में बहुत जादा बारिश होता है, तो पानी collect जमा हो जाएगा, पर टप टप करेगा, तो कैसे रहेगा, तो इसके लिए because of the sloping roof, क्या होता है, rain water easily, क्या होता है, फ्लो हो जाता है, और कहीं collect नहीं होता, कहीं जमा नहीं होता, तो क्या होता है, कि बढ़ियां तरीके से वो जो coastal region है, coastal region है, वहाँ पर sloping roof के घर बनाए जाते हैं, इस तरीके से, इसको हम sloping roof बोलते हैं, और यह चीज़े जानना, याद रखना बहुत जरूरी है, हमेशा है, अपना जो specially 9th standard का जोग्राफी है, अपने 9th तक इने आंगे भी काम होने वाला है, आने वाला जोग्राफ आंगे भी हमें कुछ करना है, तो इन चीजों को ध्यान में रखना है, नेक्स जो कुश्चन है, why houses in Assam are built on stilt पे कैसे बना है, stilt क्या होता है, पहले यह देख, अभी आजकल दो buildings भी ऐसे बनता है, यहाँ पर parking lot दियाता है, बट खेर अलग बात है, यहाँ पर parking lot नहीं, यह पर कुछ भी नहीं दिया, यहाँ से, क्यों बना है, आसाम में दिखते हैं, अभी तीन साल से तुम्हें सुन रहा हूँ कि हर साल वहाँ पर flood आता है, बहुत ज़ादब बारिश होता है, heavy बारिश होता है, तो घर को बाड से बचाने के लिए, यहाँ से क्या होता है, पानी बैके निकल जाता है, इतने एरिया में, कम एफेक्ट होना चाहिए करके क्या होता है, कि बाई पानी नीचे से निकल जाएगा, दिक्कत नहीं होईगी, ठीक है, हम अराम से रह लेंगे, इसके लिए वहाँ पर स्टिल्ट पर घर बनाये जाते हैं, बिकॉस दे रेसीव हैव लाट, लॉट्स ओपरड़ी, आस वेलाज हुमन लाइफ, एनिमन लाइफ, हर तरीके से दिक्कते लाती है, बचने के लिए कुछ ना कुछ प्रबंध तो अपने को करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ चीज को रखना पड़ेगा, तो जैसा हमने देखा कि बहुत जादा गर तो हमने गाए कि इस टिल्ट पे घर बना दिया, ऊपर थोड़ा घर बना दिया, मस अच्छे का से तो क्या है कि भाई पानी अराम से निकल जाएगा, देखे, हाउज नासाम बेल्ट इन देस्ट बिल्ट बिकॉस अस्टे रसीव अबंडेंड रेन फॉल दू दू विच फ्लड आता भी है, in case of flood the water might get inside the house, सही बात है, and if the house built on the ground level, so ground level तो दिक्कत वा नहीं है, so avoid, so in order to avoid flooding of house, house are built stilt and above the ground level थोड़ा उपर बना दिया, तो गर के अंदर पानी नहीं जाएगा, और सुकून से रह सकेंगे, दिक्कते का सामना नहीं करना पड़ेगा, इसलिए घर को stilt पे बनाया जाता है, यह important question हमने पड़ लिया, फिर हम पड़ रहते हैं, मैं बता रहा था आप लोगों को, कि क्या था कि हमारे यहां पे इंडिया में होने के बावजूद भी, क्या है कि बहुत सारे variation है, temperature में, precipitation म क्यों है, तो वो variations of India में नहीं, वर्ड के किसी area में भी कोई भी place रहेगा, तो हमें variation देखने मिलेंगे, because climatic controls, because factors तो अलग है, पर उसके अलावा, there is something which is called as climatic controls, major climatic controls, जिस से climate affected है, बहुत जादा, climate of each and every place of the world, हर जगे के climate को फरक पड़ता है, so it is actually controlled by these major controls, which are six climatic controls, वो six major climatic controls से climate करते हैं, मैंने एक example भी दिया है, आपको रियाद रहेगा, आप एक बार रिवाइन करके वीडियो देख सकते हैं, क्या होता है, कहीं पर बारिश, कहीं पर कम, coastal region, third desert के बारे हैं, जब मैं बदा रहा था, तो वो 6 climatic controls को इस प्रकार से है, सबसे पहला है, latitude, भाई, latitude, latitude आपने सुना है, Tropic of Cancer का नाम सुना है, Tropic of Capricorn का नाम सुना है, Equator का नाम सुना है, ये सारी चीजे क्या है, connected direct rays of the sun से, जो भी area nearby ये तीनों के आसपास में रहेगा, वहाँ पे sun का direct heat आएगा, और direct heat आने की वेशे हमेशा temperature क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा, और एक चीज़, temperature क्या होता है, decreases as we move towards the poles, पता है, जैसे हम poles की तरफ जाता है, temperature क्या होता है, कम होता है, रहे की नहीं। सो जिसकी वज़े से क्या है, कि latitude जो एक सबसे बड़ा factor है, सबसे important factor है, जिसकी वज़े से जो एक climatic control है, जिसकी वज़े से climate of each and every place क्या होता है, affected होता है, climatic control के बाद, altitude, altitude जैसे हिमाल्या की तरफ बढ़ेंगे, उच्चाई की तरफ बढ़ेंगे, वैसे वैसे temperature क्या होता है, कम होता है, और थंडी बढ़ेगी, थंडी बढ़ेगी की नहीं बढ़ेगी, बढ़ेगी भई, आस वी गो अप, आस वी गो अप, आस वी गो हायर, temperature decreases, और आस वी कम लोवर जैसे हम कोस्टल की तरफ आप आते है, temperature increases, नहीं है, जो फर्स्ट जो climatic control है, ओक है, latitude, सेकंड जो है, altitude, थर्ड जो है, pressure, अब प्रेशर डिपेंड भी करता है, latitude, altitude के उपर, can affect the temperature and rainfall, at most, जो प्रेशर डिपेंड की, भई, हम latitude, altitude, कितने दूर में है, कितने पास में, इसके उपर भी डिपेंड करता है, और यह temperature को, rainfall को effect करता है, distance from the sea, समंदर के कितने पास है, temperature में ज़्यादा changes नहीं आता है, कहां पे नहीं आता है, केरला में नहीं आता है, मॉंबाई में नहीं आता है, गोवा में नहीं आता है, क्यों नहीं आता है, ज़्यादा थंडी नहीं होता है, गर्मी भी हम जेल लिते हैं, क्योंकि अपने को आदत सी पड़ गई है, बट वहीं अगर हम आगे नौर्थ इंडी की तरफ से जाता है, दिली में चले जाता है, एंपी में चले जाता है, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, राजस्तान में, तो वहाँ पे थंडी में बहुत जादा थंडी गर्मी में बहुत जादा कर्मी उसे हम कहते है कि वहाँ का जो climate होता है extreme climate होता है हद से जादा थंडी हद से जादा गर्मी बट जो region nearby coastal है वहाँ पे क्या होता है कि moderate climate होता है ना जादा थंडी ना जादा गर्मी because they are near by the sea तो उसे वो they are controlled by all the things पाच्ववा factor है पाच्वा climatic control से जिसे हम कहते है ocean current ये कहां के climate को effect करता है ये coastal areas से climate को effect करता है ये ही places जो उपर नाम लिखे हुए वोई coastal areas में आते है relief the place where it is available कहां पर है mountain में है plane में है या फिर प्लाट्यू के पास है या river के पास है कौन सी जिगे पर अवेलेबल है it represent on the windward and the more rainfall जो भी ये less rainfall पाई कहां पर ये place actually located है so climate of any place of the world हर जगे climate इन छे climatic controls के हिसाब से रहता है वो छे climatic control कौन से है भाई मेरे latitude altitude, pressure, distance from the sea ocean current, relief ये छे climatic controls है climate of each and every place is controlled by is maintained by these six climatic controls ये चीज़ ध्यान में रखना है छे climatic controls है और जो factors है पर इन दिन क्लाइमेट है वो अलग question है अलग topic है और ये अलग topic था climatic controls वाला अब जो next question है हमारा बड़ा important, interesting question है कभी गए हमारे दिमाग में भी ऐसा ख्याल आता है कि why most of the world desert are located in the western margin are continent or continent in the subtropics भाई सारे western region में थार desert यहाँ है बाद में सारे desert western margin में क्यों located होते है तो क्यों located होते है क्योंकि क्योंकि because of the cold ocean currents along with the western margin are the continent then the air that blow over the cold ocean current के तरब जो air blow होते है that becomes cold there by moisture struck हो जाता है and thus makes the region divide and moisture and the rainfall low amount of rainfall prevailing wind tropics and tropical stirli जो wind है तो वहाँ पे जो climate struck हो जाता है जिसकी वज़े से क्या हो जाता है कि वहाँ पे rainfall कम होता है बारिश कम होता है ठीक है थंडी कम होता है मॉश्य कम रहता है जिसकी वज़े से क्या होता है जो भी हमारे यहां के डेजर्ट है वो सारे डेजर्ट कहाँ पे होता है जादा तर western margin में होते है यह सारी चीजे हमने आज climatic controls के बारे में देखा इस वीडियो में climatic control सब से important question है फ़र ते important question हमने चार बड़े बड़े एक यह है दुसरा हाउसे चिस तरह कहां कहां बिल्ट है क्लाइमेट का मतलब वेदर का मतलब एन एलिमेंट्स ऐसे सारी चेज़ों हमेशा काम आने वाली चीज़ा और ध्यान में रखना है आप लोग को वीडियो पसंद आएगा ठीक है तैंक यू सो मच गूड लग